हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। आज हम लोग जानेंगे 2 October Gandhi Jayanti पर आसान hindi bhashan. आप इस तरह से गांधी जयंती पर hindi bhashan तैयार कर सकते हो। तो आओ शुरू करते हैं। गांधी जयंती। आदरणीय मुख्य अतिथि, प्रधानाचार्य, शिक्षकगण और मेरे प्यारे साथियों, आप सभी को मेरा नमस्कार। आज हम लोग गांधी जयंती के शुभ अवसर पर एकत्रित हुए हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं, आज 2 October है और न सिर्फ पूरा हिंदुस्तान बल्कि दुनिया के कई देश एक सौ बावनवीं गांधी जयंती मना रहे हैं। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का जन्म 2 October अठारह सौ उनहत्तर को गुजरात के पोरबंदर में हुआ था। उनका पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी था। आगे चलकर लोगों के बीच वह बापू के नाम से पुकारे जाने लगे। बापू ने देश को अंग्रेजों के चंगुल से आज़ाद करवाने में सबसे अहम भूमिका निभाई। उन्होंने अपने सत्य और अहिंसा के सिद्धांत के दम पर अंग्रेजों को कई बार घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। उनके अहिंसा के सिद्धांत को पूरी दुनिया ने सलाम किया। यही वजह है कि पूरा विश्व आज का दिन अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के तौर पर भी मनाता है। महात्मा गांधी के विचार हमेशा से न सिर्फ भारत बल्कि पूरे विश्व का मार्गदर्शन करते आए हैं और आगे भी करते रहेंगे। महात्मा गांधी की महानता उनके कार्यों व विचारों के कारण ही 2 October को स्वतंत्रता दिवस और गणतंत्र दिवस की तरह राष्ट्रीय पर्व का दर्जा दिया गया है। गांधी जी इस बात में विश्वास रखते थे कि हिंसा के रास्ते पर चलकर आप कभी भी अपने अधिकार नहीं पा सकते। उन्होंने विरोध करने के लिए सत्याग्रह का रास्ता अपनाया। महात्मा गांधी ने लंदन में कानून की पढ़ाई की थी। लंदन से बैरिस्टर की डिग्री हासिल कर उन्होंने बड़ा अफसर या वकील बनना उचित नहीं समझा, बल्कि अपना पूरा जीवन देश के नाम समर्पित कर दिया। अपने जीवन में उन्होंने ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ कई आंदोलन किए।
वह हमेशा लोगों को अधिकार दिलाने के लिए लड़ाई लड़ते रहे। चंपारण सत्याग्रह, असहयोग आंदोलन, दांडी सत्याग्रह, दलित आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन उनके कुछ प्रमुख आंदोलन ने जिन्होंने ब्रिटिश साम्राज्य की नींव कमज़ोर करने में बड़ा रोल अदा किया। गांधी जी ने भारतीय समाज में व्याप्त छुआछूत जैसी बुराइयों के प्रति लगातार आवाज़ उठाई। वे चाहते थे कि ऐसा समाज बने जिसमें सभी लोगों को बराबरी का दर्जा हासिल हो, क्योंकि सभी को एक ही ईश्वर ने बनाया है। नारी सशक्तिकरण के लिए भी वह हमेशा प्रयासरत रहे। साथियों, यह बात सही है कि हम सभी गांधी जी का काफ़ी सम्मान करते हैं, लेकिन उनके सपने तो तभी पूरे होंगे जब हम उनके बताए शांति, अहिंसा, सत्य, समानता, महिलाओं के प्रति सम्मान जैसे आदर्शों पर चलेंगे। तो आज के दिन हमें उनके विचारों को अपने जीवन में उतारने का संकल्प लेना चाहिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। तो आप इस तरह से 2 October Gandhi Jayanti पर आसान hindi bhashan तैयार कर सकते हैं। तो अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। साथ में बेल बटन दबाकर ऑल पे सेट ज़रूर करें। मिलती हूँ एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए friends bye bye and take care. Thank you.